हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सबा खान और आप देख रहे हैं kamaal ki Rasoi। आज तो लेके आई हूँ बच्चों के लिए बहुत ही क्यूट से छोटे-छोटे से स्नैक्स की रेसिपी, जो कि दिखने में तो बहुत ही अट्रैक्टिव है, खाने में बहुत ही मज़ेदार है और बच्चों को तो ये बहुत पसंद आने वाले हैं। और इसको मैंने थ्री शेप्स दिए हैं, तीनों डिफरेंट डिफरेंट शेप्स दिए हैं और ये फ्लेवर में भी बहुत ही, अ, डिफरेंट है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। ये स्नैक्स ऐसा है कि इसको आप बना के एयर टाइट कंटेनर में रख के और इसको आप यूज़ कर सकते हैं मैक्स टू मैक्स 15 डेज़ के लिए। या तो आप कहीं बाहर जा रहे हैं तो भी टिफ़िन बॉक्स में, लंच बॉक्स में शॉर्ट ब्रेक के लिए दे सकते हैं और इवनिंग स्नैक्स के लिए तो बेस्ट है ये। तो रेसिपी शुरू करते हैं। इसके लिए लिया है मैंने हल्दी, ज़ीरा, कसूरी मेथी, अजवाइन, ब्लैक पेपर और सॉल्ट, जो कि बहुत ही बेसिक इंग्रेडिएंट हैं, इसमें यूज़ हुए हैं, जो कि सभी के घर में आसानी से अवेलेबल होते हैं। तो यहाँ पे पहले हम डो तैयार करते हैं। उसके लिए मैंने एक कप रिफाइंड फ्लावर लिया है, मैदा, और इसमें अब मैंने सिर्फ मैदा लिया, आप इसमें थोड़ा रवा भी ऐड कर सकते हैं। और जितने भी मसाले थे सब इसमें ऐड कर दिए हैं। आप अपने हिसाब से नमक और जो काली मिर्च है वो अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा कम कर सकते हैं। और इसमें मैंने डाला है टू टेबल स्पून देसी घी, जिससे कि वो बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे और क्रिस्पी भी बनेंगे। अब ये मोवन को हम इसमें अच्छे से मसाज देंगे। अब इसमें हम ना मसाज देने के बाद हम चेक करेंगे मोवन हमारा परफेक्ट है या नहीं है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, अपने फीस्ट में ही थोड़ा सा, अ, आटे को प्रेस करेंगे और प्रेस करने से अगर वो शेप को थोड़ी देर के लिए होल्ड कर रहा है तो मीन्स मोवन परफेक्ट है। अगर वो होल्ड नहीं कर रहा है तो मीन्स इसमें मोवन थोड़ा और पड़ेगा, घी थोड़ा सा और डालना पड़ेगा। और यहाँ पे जो पानी मैं यूज़ कर रही हूँ ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर का, अ, पानी है और इसको एट ए टाइम थोड़ा थोड़ा ही लेके हमें डो तैयार करना है, क्योंकि ये डो बहुत ही टाइट रहेगा, ये पूड़ी या चपाती के जैसा नहीं रहेगा। ये डो इतना हार्ड रहेगा कि, अ, अभी, अभी हम लास्ट में आपको दिखाएंगे कि ये कितना हार्ड रहेगा। तो इसलिए थोड़ा-थोड़ा पानी डालें और इसको, अ, ये देखिए कितना हार्ड है। नाउ यू कैन अंडरस्टैंड कि ये कितना प्रेशर लग रहा है। तो इसमें बनाने में, खाने में जितना मज़ा है उतना बनाने में जो है एनर्जी <laughs> निकल जाती है। तो ये बहुत ही, अब इसको अच्छे से हमें नीट करना था, कर लिया मैंने। और अब इस स्टेज पे इसको हम साइड में रख देंगे, थोड़ा सा ऊपर से ग्रीस कर देंगे ऑयल से और उसके बाद इसको मैं क्लिंच फिल्म लगा के इसको टाइटली रैप कर दूँगी और इसको हम रखेंगे एटलीस्ट ट्वेंटी मिनट तो मिनिमम आपको रखना है, उससे थोड़ा आधा घंटा भी होगा तो भी चलेगा। तो इस तरह से हमने इसको चारों तरफ से लॉक कर दिया है। अब इसको रेस्ट देंगे और हम भी थोड़ा रेस्ट कर लेंगे। उसके बाद देखिए ये बीस मिनट के बाद अब देखिए ये सॉफ्ट हो गया है। तो अब इसको हम दो चार पंच और देंगे, तब ये जाके परफेक्ट हो जाएगा फ्राई करने के लिए। तो बस अब ये देखिए बिल्कुल सही हो गया है। अब हम इसको जो है छोटे-छोटे पार्ट्स में ले लेंगे और एक बड़ा सा मैं एक चपाती के जैसा रोल कर लेना है, बेल लेना है और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है, मीडियम ही रखना है और बहुत मोटा भी नहीं हो, बहुत पतला भी नहीं हो, बस मीडियम साइज़ में आपको रोटी के जैसा बेल लेना है इसको। और बेलने के बाद इसको जो शेप आपको इजी पड़े आप दे सकते हैं। तो सबसे पहले इसको मैंने फोक से ना अच्छे से पोक कर दिया, अदरवाइज़ ये पूड़ी के जैसा फूल जाएगा, वो फूलने नहीं देना है इसको। इसके लिए इसमें जो है इस तरह से आप इसको फोक से पोक कर दें। फिर सबसे इजी जो है कट कट वो यही है जो सब लोग ऐसे ही कट करते हैं, वो कोई भी फ्लेवर बनाएंगे ये बहुत ही आसान होता है। और जो साइड का होता है वो वेस्ट ना जाए, उसको भी हम कुछ ट्विस्ट कर देते हैं। तो इसको भी इस तरह से ट्विस्ट करके और इसको भी फ्राई कर लेंगे। तो हम लोग किचन में जब काम करते हैं ना तो मतलब मैक्स टू मैक्स यही आइडिया रहता है कि कोई चीज़ वेस्ट बिल्कुल नहीं जानी चाहिए। अभी इसको आप चाहे नाइफ़ से कट करें, कोई भी शार्प नाइफ़ लेके कट कर लें, चाहे पिज़्ज़ा कटर से भी आप कट कर सकते हैं। रेक्टेंगल कट करें, चाहे ट्रायंगल कट करें, चाहे ये डायमंड शेप कट करें, शेप कोई भी हो लेकिन टेस्ट एक ही रहेगा। तो ये बस यहाँ पे तो मैंने डायमंड, थोड़ा सा डायमंड शेप दिया है और ये देखिए बहुत इजीली ये कट जाता है और इसमें आप आटा भी लगाने की ज़रूरत नहीं होती, इजीली आप बस सीधे कढ़ाई में डालेंगे और ये चिपकता बिल्कुल भी नहीं है। तो इस तरह से ये तो मेरा एक शेप कट गया। ये दूसरा मैंने कट किया है बिसलरी की बॉटल के ढक्कन से। पहले सर्कल निकाला है, फिर वो सर्कल को हाफ सर्कल में वही ढक्कन रख के कट कर लिया है और वो शॉर्ट में लेना भूल गई हूँ। तो ये अब हमने ऑयल गरम कर लिया है यहाँ पे और एक बैच में निकाल चुकी हूँ डायमंड वाला, उसका मैंने शूट नहीं लिया है, वो तो सभी लोग निकाल लेते हैं। यहाँ पे मैंने फिर ये नेक्स्ट बैच मेरा मून शेप का है और इसको एक्चुअली नॉर्थ साइड में लखनऊ और दिल्ली साइड में ये मटरी के नाम से मिलता है और इसमें इसका शेप जो है सिलेंड्रिकल शेप रहता है या छोटी छोटी सी मतलब राउंड शेप ही रहता है इस टाइप से।
तो लेकिन ये थोड़ा सा मैंने इसमें फ्लेवर डिफरेंट कर दिया, मेथी डाला है मैंने तो उसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आ रहा है। तो इस तरह से आप बना के ये नाश्ते के लिए आप स्टोर कर सकते हैं और कभी भी आपके फ्रेंड हैं, गेस्ट हैं और आप फटाफट इसको सर्व कर सकते हैं। तो आपका काम आसान हो जाएगा, एक दिन बना लेंगे, पंद्रह दिन आप खा सकते हैं। तो टिफ़िन बॉक्स में भी देने का, लंच बॉक्स में हस्बैंड को देने के लिए भी बहुत अच्छा आइडिया है शॉर्ट स्नैक्स के लिए। तो ये भी देखिए बहुत ही सर्कल कट किया है मैंने, इस यहाँ पे भी मैंने छोटी से ग्लास से मैंने कट किया सर्कल और उसके बाद इसको सिंपल से खाली फोल्ड करना है। तो ये दिखने में लगता है कि अरे ये कितना, इतने से आटे में एक कप में और इतना वैरायटी मेरे पास थ्री शेप्स बन गए हैं और कितनी क्वांटिटी में बन गया है। आप बाहर से लेते हैं कितना एक्सपेंसिव रहता है और क्या कौन सा ऑयल यूज़ करते हैं, कौन सा घी आपको नहीं पता। आप जब घर में बनाते हैं ना तो वो चीज़ जो हाइजीन के साथ बनती है, जो आपको चाहिए, कितनी क्वांटिटी में कितना आपको ऑयल चाहिए, कितना घी डालना चाहिए, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। तो home made food is the best. You must try this recipe and don't forget to give the feedback because मुझे कमेंट्स पढ़ना बहुत पसंद है। तो यहाँ पे देखिए ये इस तरह से रेडी हो गए हैं और और जैसे ही मैं निकालती जा रही हूँ वैसे ही ये ख़त्म होते जा रहे हैं। मुझे प्लेटिंग के लिए भी नहीं मिला है। आप सोच लीजिए ये कितने अच्छे बने हैं। तो इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thanks for watching, take care, bye bye, see you in my next video. तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह।